Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों पिछले दो दिनों से आप में से कई लोग ये सोच रहे हैं कि आखिरकार यूरोपियन यूनियन के अंदर क्या हो रहा है, क्योंकि जैसा कि आप सबको पता है सत्ताईस मेंबर्स हैं यूरोपियन यूनियन के अंदर। यहां पर लास्ट जो है यू के, यूनाइटेड किंगडम, ये उससे बाहर हो गया था। लेकिन क्या है कि वहां पर इलेक्शंस की काफी चर्चा हो रही है। अब देखिए क्या होता है कि हर एक देश अपना इलेक्शंस कंडक्ट कराता है। जैसे कि आपको पता है फ्रांस के राष्ट्रपति प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होता है, उसी प्रकार से जर्मनी में, पोलैंड में, हर एक देश का अपना अपना इलेक्शन होता है। लेकिन यहां पर बात कही जा रही है कि पूरे के पूरे यूरोपियन यूनियन के अंदर इलेक्शन हुआ और वहां पर से जो प्रतिनिधि हैं वो आपका European Parliament में जाएंगे। तो इसको लेकर पूरा मामला क्या है वो हम समझेंगे। लेकिन इस पूरे इलेक्शन में जो एक बड़ी बात सामने निकल कर आई है वो ये है कि इसके अंदर जो फार राइट विचारधारा रखने वाले लोग हैं वो इलेक्ट होकर आ रहे हैं। तो इसका इंपैक्ट पूरे दुनिया पर क्या होगा वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं, मैं आपको बता दूं हमारा जो जीएस फाउंडेशन बैच पर सेल है वो यहां पर स्टार्ट हो गया है। मतलब अगर आप इंग्लिश, हिंदी या फिर इंग्लिश कोई भी बैच लेना चाहते हो और कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं, प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू सब कुछ की, तो हमारा ये वाला बैच ज्वाइन कर सकते हैं by using the code Ankit live, ताकि आप मैक्सिमम डिस्काउंट किसी भी कोर्स किसी भी बैच में ले सकें। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है, खबरें क्या आ रही हैं। देखिए बताया ये गया है कि पूरे यूरोपियन यूनियन के अंदर टोटल तीन सौ सत्तर मिलियन प्लस इलेक्टर्स हैं, जिसमें से इक्यावन परसेंट लोगों ने वोट दिया। जैसे कि मैं आपको बताऊं तो लगभग एक सौ नब्बे मिलियन लोगों ने यहां पर वोट दिया। और ये वोटिंग प्रोसेस कब से कब तक चला, सिक्स्थ ऑफ जून से लेकर नाइन्थ ऑफ जून के बीच में। और आप देख सकते हो जितने भी सत्ताईस यूरोपियन यूनियन के कंट्रीज हैं वो उनके द्वारा वोटिंग की जाती है। तो यहां पर जो वोटिंग की गई और जो इसका रिजल्ट सामने आया उसमें बताया जा रहा है कि राइट विंग विचारधारा रखने वाले जो प्रतिनिधि हैं, जो पार्टीज हैं, उनका बड़े बड़ी जीत हुई है। और देखिए यहां पर कई लोग ये सोच रहे होंगे कि ये राइट विंग और लेफ्ट विंग होता क्या है। देखो सिंपल भाषा में मैं अगर आपको बताऊं तो जो लेफ्ट विंग विचारधारा वाली पार्टीज हैं वो सोशलिज्म पर ज्यादा फोकस करती हैं, जो राइट विंग विचारधारा वाली पार्टीज हैं वो कैपिटलिज्म पर ज्यादा फोकस करती हैं। जैसे कि अगर आप भारत में, मैं आपसे बोलूं कि भारत के अंदर लेफ्ट विचारधारा रखने वाली पार्टी कौन है और जो राइट विचारधारा रखने वाली पार्टी कौन है, तो आप में से ज्यादातर लोग ये कहेंगे कि सर देखिए जो बीजेपी है इस समय वो राइट विंग वाली पार्टी है, राइट विचारधारा रखने वाली है। और जैसे कि आपको पता है भारत के अंदर जो लेफ्ट पार्टीज हैं जैसे सी पी एम हो गई, फिर आजकल यहां पर कांग्रेस को बोला यह जाता है कि पहले वो सेंट्रलिस्ट पार्टी हुआ करती, सेंटर में रहा करती थी, ना ना ज्यादा लेफ्ट ना ज्यादा राइट, लेकिन अभी यहां पर ज्यादा लेफ्ट की तरफ टिल्ट कर रही है। तो इस तरह की चीजें आपको देखने को मिलेगी। और यहां पर देखिए कई सारी चीजें होती हैं, लेकिन क्या है ना, कोई भी चीजें फिक्स नहीं है। कई बार आपको यह भी देखने को मिलता है कि जो पार्टीज राइट विंग की विचारधारा रखती हैं वो यहाँ पर कुछ ऐसे डिसीजंस लेती हैं, वो लेफ्ट विचारधारा की आपको देखने को मिलेंगी। लेकिन अभी अगर आप पूरे दुनिया के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पर ये ट्रेंड देखने को मिल रहा है, ज्यादातर देशों में जो वोटर्स हैं वो राइट विंग विचारधारा रखने वाली जो पार्टीज हैं उनको थोड़ा ज्यादा पसंद करने लग गए हैं। ये एक तरह का ट्रेंड अभी धीरे धीरे सामने यहाँ पर निकल कर आया है। खैर हम इसको और थोड़ा समझेंगे, लेकिन सबसे पहला आप क्वेश्चन ये है कि आखिरकार ये European Parliament क्या है वो मैं आपको बता देता हूं। देखो, आपको समझना यह है कि हर एक देश का अपना पावर होता है। जैसे भारत में आप देखोगे तो भारत में हम क्या कहते हैं, सॉवरेन गवर्नमेंट, मतलब लोगों के द्वारा इलेक्ट हुई गवर्नमेंट होती है और वो अपने डिसीजंस को इंडिपेंडेंट तरीके से ले सकती है। मतलब ऐसा नहीं है कि अगर यू एस चाहेगा तो ही यहाँ पर भारत वो डिसीजन लेगा, अगर यहाँ पर रशिया कोई ऐसी चीज चाहेगा तो ही यहाँ पर भारत डिसीजन लेगा। अभी आपने देखा होगा पिछले दो साल से यहाँ पर वेस्टर्न पावर्स की तरफ से काफी प्रेशर था भारत के ऊपर कि यहाँ पर आप रशिया को क्रिटिसाइज करिए, ये करिए, लेकिन भारत झुका नहीं। तो यहां पर क्या है ना कि हर एक देश की अपनी पावर होती है जो उस हिसाब से वो वर्क करता है। लेकिन क्या हुआ है, यूरोपियन यूनियन के अंदर ये जो टोटल सत्ताईस कंट्रीज हैं उन्होंने अपनी थोड़ी सी जो पावर है उसको डेलीगेट कर दी है। और बेसिकली क्या कहा है, देखो क्या है ना कि इसमें आप देखिए तो बहुत सारे छोटे छोटे आपको कंट्रीज भी देखने को मिलेंगे। अब क्या है कि अगर ये कंट्रीज सिर्फ अकेले डिसीजन लें पूरे दुनिया में, चाहे यू एन के अंदर या फिर कहीं पर भी, तो उनके डिसीजन का कोई बहुत महत्व नहीं होगा। लेकिन वही अगर ये सत्ताईस कंट्रीज एक साथ आते हैं इंटरनेशनल लेवल पर, तो उनका जो भी डिसीजन होता है कलेक्टिव डिसीजन, वो एक तरह से काफी वेटेज रखता है। तो ये सत्ताईस कंट्रीज ने आपस में मिलकर ये डिसाइड किया कि जो भी हमारे द्वारा इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए जाएंगे स्पेशली इंटरनेशनल लेवल पर, वो हमारा दृष्टिकोण, वो जो हमारा पर्सपेक्टिव होगा वो एक होना चाहिए, वो अलग नहीं होना चाहिए। तो इसीलिए क्या होता है कि इन्होंने यहां पर एक नया एंटिटी बनाया जिसको हम आज के डेट में यूरोपियन यूनियन के नाम से जानते हैं। अब क्या है कि अगर आप यूरोपियन यूनियन के मेंबर हो तो डेफिनेट सी बात है ना को आपको अपनी कुछ जो पावर है वो यहां पर छोड़नी पड़ेगी और यहां पर कलेक्टिव डिसीजन के लिए वो चीजें माननी पड़ेंगी। तो यहां पर यही हुआ है। अगर आप यूरोपियन यूनियन में देखोगे कुछ कोर इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे कि European Parliament, Council of the European Union, इसके अलावा है यूरोपियन कमीशन, जिसमें आज हम बात कर रहे हैं European Parliament के बारे में। अब European Parliament आप देखोगे कुछ इस तरह की आपको बिल्डिंग देखने को मिलती है। बेसिकली जो इसका जो हेडक्वार्टर है, सबसे मेन जो है वो आपको फ्रांस के स्ट्रासबर्ग में देखने को मिलेगा। ये आप देख सकते हो, इस तरह की कुछ तस्वीर है। यहीं पर ज्यादातर ये जो सेवन ट्वेंटी मेंबर्स हैं इसमें वो पार्टिसिपेट करते हैं। और इसका दूसरा एक और जगह है वो है आपका बेल्जियम के ब्रुसेल्स में। तो यहां पर भी कभी कभी मीटिंग होती है पूरे European Parliament की भी। अब क्वेश्चन यहां पर यह है कि आखिरकार ये जो मेंबर्स हैं सेवन ट्वेंटी मेंबर्स मैंने आपको बताया, वो इलेक्ट कैसे किए जाते हैं। देखो यहां पर जितने भी सत्ताईस मेंबर कंट्रीज है ना, उनको अलग अलग सीट एलोकेट कर रखा है। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल, जैसे भारत का भी लोकसभा का चुनाव हुआ, लोकसभा के चुनाव में क्या है कि पार्लियामेंट में, संसद में, दिल्ली में जो संसद है, लोकसभा, वहां पर पाँच सौ तैंतालीस सीट्स हैं। अब पाँच सौ तैंतालीस सीट्स में आपने देखा है सबसे ज्यादा सीट कहां से आती है, उत्तर प्रदेश से आती है, क्योंकि पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, अस्सी सीट्स आती है। फिर उसके बाद उस हिसाब से आपको देखने को मिलता है। तो वहां पर क्या है ना कि एक्चुअली यही सेम सिस्टम अपनाया नहीं जाता, लेकिन मैं आपको बताता हूं वहां पर जो सिस्टम है सेवन ट्वेंटी सीट्स को डिस्ट्रीब्यूट करने का, मतलब कौन से देश का कितना रिप्रेजेंटेशन होगा, ठीक है। तो यहां पर जो सिस्टम अपनाया जाता है उसको कहते हैं डिग्रेसिव प्रोपोर्शनैलिटी। डिग्रेसिव प्रोपोर्शनैलिटी का मतलब मैं आपको बताता हूं बेसिकली क्या है कि यहां पर पॉपुलेशन के आधार पर तो तय होगा ही। जैसे कि मान लो जर्मनी सबसे बड़ा देश है और सबसे ज्यादा पॉपुलेशन वहीं पर है, तो सबसे ज्यादा रिप्रेजेंटेशन सेवन ट्वेंटी सीट्स में किसको मिलेगा, जर्मनी को मिलेगा, जाहिर सी बात है। लेकिन इसके चलते ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो छोटे छोटे बाकी के देश हैं, जैसे क्रोएशिया हो गया, स्लोवाकिया हो गया, ठीक है, हंगरी हो गया, ये छोटे देश हो गए, तो इसका मतलब क्या हुआ, उनको बहुत कम सीट दी जाएंगी। ऐसा नहीं, यहां पर उनका भी ख्याल रखा जाए, ऐसा ना हो कि छोटे देश एकदम पीछे रह जाएं। तो इसके लिए यहां पर जो चीजें अपनाई जाती हैं उसको हम डिग्रेसिव प्रोपोर्शनैलिटी कहते हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल बताता हूं, ये आप देख सकते हो सेवन ट्वेंटी सीट्स कितने देशों में किस किस तरह बांटा गया है। यहां पर जर्मनी सबसे ज्यादा सीट जर्मनी के पास है, सेवन ट्वेंटी में से छियानवे सीट्स जर्मनी के पास है। फिर दूसरे नंबर पर फ्रांस इक्यासी। तो क्या है ना कि अगर मान लो ये सिस्टम नहीं अपनाया जाता, जैसे मान लो भारत के अंदर सिस्टम चलता आ रहा है, अगर उस सिस्टम के हिसाब से अगर आप देखोगे तो जर्मनी के पास तो अकेले डेढ़ सौ से ज्यादा सीट्स होनी चाहिए थी, लेकिन ऐसा यहां पर नहीं किया गया, उसको थोड़ा सा कम किया गया ताकि यहां पर बाकी के छोटे देशों को भी थोड़ा बहुत सीट्स मिल सके, ठीक है। अब साथ ही साथ आपके मन में एक और क्वेश्चन आ रहा होगा कि आखिरकार ये जो European Parliament है उनका फंक्शन क्या है, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया यहां पर जो अलग अलग देश हैं उनका खुद का भी पार्लियामेंट होगा, जैसे जर्मनी का, फ्रांस का, इनका खुद का अलग अलग पार्लियामेंट है। लेकिन पूरे यूरोपियन यूनियन का क्या जो पार्लियामेंट है, ये जो उनका मेन काम क्या होता है, देखो इनके तीन मेन काम है। सबसे पहला काम मैं आपको बताता हूं वो है कि यूरोपियन यूनियन के जो लेजिस्लेशन है, जैसे भारत में भी कोई भी कानून वगैरह बनाना है, उसको अमेंड करना है, अडॉप्ट करना है, वो आपका इसके पार्लियामेंट के द्वारा देखा जाता है। दूसरा यहां पर क्या है कि यूरोपियन यूनियन के बाकी के जो इंस्टीट्यूशंस हैं, बॉडीज हैं, उनको सुपरवाइज करना, उनका फंक्शन कैसा चल रहा है। स्पेशली जो यूरोपियन कमीशन हो गया, यूरोपियन कमीशन के अंदर मेंबर्स कौन से अपॉइंट किए जाएंगे, कौन रिजेक्ट किए जाएंगे, वो सब कुछ अप्रूव किया जाता है European Parliament के द्वारा। फिर इसके अलावा जो तीसरा है वो है आपका authority over the E U budget, मतलब पूरे यूरोपियन यूनियन का भी बजट होता है उसको पास कराना। सेम वही चीज जैसे कि आप भारत में भी लोकसभा में देखते हो कि बजट आने वाला है, उसको अप्रूव करना, कुछ उसी प्रकार से, लेकिन ये ओवरऑल सभी के लिए होता है। लेकिन इसके अलावा जो एक और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको समझना है वो यह है, जितने भी इंटरनेशनल एग्रीमेंट होते हैं वो ये सभी के सभी सत्ताईस देशों को यूरोपियन यूनियन के द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है। अब जैसे कि ये नया पार्लियामेंट जो आया है, जो इलेक्शन हुआ है, इसके जो रिजल्ट आए हैं, उसमें अब अगले पांच साल तक ये तय किया जाएगा कि क्लाइमेट चेंज को लेकर पूरा यूरोपियन यूनियन क्या डिसीजन लेगा, माइग्रेशन को लेकर आपने सुना ही है कितना ज़्यादा बड़ा मुद्दा है। फिर इसके अलावा यहाँ पर जो ग्रीन डील है, बेसिकली यूरोप जो है दो हज़ार पचास तक क्लाइमेट न्यूट्रल बनना चाहता है, तो उस दिशा में कैसे बढ़ सकेगा, यूक्रेन को कितना सपोर्ट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्या और ज़्यादा बजट देना चाहिए, तो ये सारे डिसीजन आपका European Parliament के द्वारा लिए जाएंगे। अब जाहिर सी बात है, मैंने आपको क्या बोला, यहां पर जो इलेक्शन हुआ है और जो रिजल्ट सामने आया है, इसमें जो फार राइट पार्टीज हैं, जो राइट विंग विचारधारा वाली पार्टीज हैं, उनकी जीत हुई है। अब कैसे हुई है मैं आपको बताता हूं। अब अगर आप देखोगे इस मैप में, ध्यान से समझिएगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। मैंने आपको क्या बोला, European Parliament के अंदर टोटल सात सौ बीस सीट्स हैं। अब सात सौ बीस सीट्स आप देख सकते हो कौन सी ग्रुप कौन कितनी सीट जीती है। अब देखो यहां पर एक और चीज है, जैसे कि आप देख सकते हो यूरोपियन पीपल्स पार्टी, ये अलग अलग ग्रुप बनाए गए हैं। जैसे कि अगर मैं आपसे बोलता हूं कि जर्मनी में एक विचारधारा रखने वाली पार्टीज हैं, ठीक है, फिर यहां पर फ्रांस में भी उसी विचारधारा वाली पार्टी है, फिर फिर आपका हंगरी में भी उसी विचारधारा वाली पार्टी है। तो ये क्या करेंगी, ये अपना एक तरह का ग्रुप बना लेंगी। I hope आप समझ पा रहे हो। ये जितने भी अलग अलग विचारधारा वाली, मतलब एक ही विचारधारा वाली जो पार्टीज हैं लेकिन अलग अलग देशों में हैं, ये लोग क्या करते हैं, एक साथ आ जाते हैं। और आप देख सकते हो यहां पर आ, इसी की वजह से अलग अलग ग्रुप्स बनाए गए हैं। जैसे यूरोपियन पीपल्स पार्टी, अब यहां पर आपको समझना है, यहां पर यूरोपियन पीपल्स पार्टी अगर आप देखोगे ये राइट विंग विचारधारा वाली पार्टी है, सेंटर टू राइट पार्टी है। और आप देखिए पिछली बार सबसे बड़ी पार्टी थी एक सौ छिहत्तर सीट्स के साथ, और इस बार उनकी सीट्स और बढ़ गई हैं, एक सौ छियासी सीट्स हो गई है। वहीं यहां पर एक और मैं आपको बताता हूं, E C R, E C R European Conservatives and Reformist Group. In fact इसी में जॉर्जिया मेलोनी आपने सुना होगा, उनकी भी यहां पर जीत हुई है। तो उनकी भी एक, उनके ब्रदर की बेसिकली पार्टी है, वो भी इसी में रिप्रेजेंट होती है। और देखिए पिछली बार उनसठ सीट्स ये लोग जीते थे, इस बार तिहत्तर सीट्स जीते हैं। फिर इसके अलावा यहां पर I D, basically France के अंदर आपने सुना होगा जो राइट विंग पर्सन है मैरीन ले पेन, उनकी उनकी पार्टी भी इसके अंदर रिप्रेजेंट होती है। तो पिछली बार उनचास सीट्स ये लोग जीते थे और इस बार अट्ठावन सीट्स जीते हैं। तो ये राइट विंग विचारधारा वाली पार्टी है। और वहीं जो लेफ्ट विंग विचारधारा वाली पार्टीज हैं उनका सीट कम हुआ है, एक सौ उनतालीस से एक सौ चौंतीस, ये एस एन डी है। फिर इसके अलावा जो रिन्यू ग्रुप है उनका तो और कम हो गया है, एक सौ दो सीट से उन्यासी सीट्स हो गया। तो I hope अब आप समझ गए होंगे कि ये जो इलेक्शन हुआ है उसमें जो लेफ्ट विंग विचारधारा वाली पार्टीज हैं उनकी एक तरह से हार आप कह सकते हो, और राइट विंग विचारधारा वाली पार्टी जो है उनकी जीत हुई है। और इसीलिए क्या हुआ है कि यहां पर एक और सरप्राइज आया है फ्रांस से। फ्रांस के अंदर आपको पता है इस समय जो प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रॉन, अब देखिए दो हज़ार बाईस में ही वो चुने गए, मतलब कि उनका इलेक्शन हुआ था और उन पांच साल का पूरा कार्यकाल होता है। तो अगला इलेक्शन कब होना था, प्रेसिडेंशियल इलेक्शन फ्रांस के अंदर, ये होना था आपका दो हज़ार सत्ताईस तक। तो अभी भी अगर दो हज़ार सत्ताईस तक चाहते तो इमैनुअल मैक्रॉन प्रेसिडेंट बने रह सकते थे, कोई उनको हटाता नहीं। लेकिन क्या हुआ है कि क्योंकि उनकी पार्टी पुअर परफॉर्म की है European Parliament वाले इलेक्शन में, जैसे आप देख सकते हो उनके जो पार्टी है रेनेसां, ये सेकंड नंबर पर आप देख रहे हो, इनको लगभग पंद्रह परसेंट के आसपास वोट मिले और तेरह सीट्स ये लोग जीते हैं। तो उन्हीं की जो ऑपोजिशन वाली पार्टी है, राइट विंग विचारधारा वाली पार्टी फ्रांस के अंदर, उनको काफी बड़ा समर्थन मिला है, थर्टी सीट्स ये लोग जीते हैं, जिसकी वजह से यहां पर इमैनुअल मैक्रॉन का यह कहना है कि क्योंकि मेरी हार हुई है European Parliament के इलेक्शन में, मैं यहां पर एक इलेक्शन चाहता हूं और मैं पूछना चाहता हूं लोगों से कि क्या आप मुझे प्रेसिडेंट बने रहना चाहते हो, मतलब क्या आप मुझे प्रेसिडेंट के तौर पर अभी भी देखना चाहते हो, तो अगर लोग समर्थन करेंगे तो मैं यहां पर प्रेसिडेंट बनूंगा और उसको कंटिन्यू करूंगा। तो इस तरह का भी सिस्टम होता है, क्योंकि जब European Parliament का इलेक्शन होता है वो एक तरह से रिफ्लेक्शन होता है कि आप अपने देश में कितने पॉपुलर हो, और इसी की वजह से यहां पर फ्रांस में जल्दी आपको इलेक्शन देखने को मिलेगा। तो I hope दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली European Parliament का इलेक्शन रिजल्ट को लेकर इतनी चर्चा क्यों हो रही थी, क्या हो रहा है, पूरा सिस्टम आपको जानने को मिला होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या आप बता सकते हो which of the following country follow the model of presidential form of government? In option में से आपको बताना है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code ANKITLIVE, और स्पेशली क्योंकि यहाँ पर आपको ऑफर मिल रहा है अभी फिफ्टींथ ऑफ जून तक, आप इसका ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।